दोस्तों मेरा नाम है अमजद और आप देख रहे हैं सब मालूमात दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा अगर आप यूट्यूबर हैं ने हैं या पुराने हैं आप परेशान हैं के भाई हमें DSLR खरीदना है तो दोस्तों आपके पास DSLR का बजट नहीं है तो आप DSLR जैसा रिजल्ट अपने मुबाल के अंदर ही बना सकते हैं कैसे बना सकते हैं दोस्तों एक छोटी सी एप्लिकेशन आती है जो मैं खुद यूज़ करता हूँ और तक्रीबन 99% यूट्यूबर भी वह कोई एप्लिकेशन यूज़ करते हैं जिसमें आपको बिल्कुल DSLR का रिजल्ट मिलता है तो उस एप्लिकेशन का नाम क्या है आज की वीडियो के अंदर मैं आपको सिर्फ उस एप्लिकेशन का नाम रिकमेंड करूंगा और उसका आपको आइकन दिखाऊंगा कि यह वाली इस एप्लिकेशन के अंदर आप जो है न अपनी वीडियो को रिकार्ड किया करें तो दोस्तों उस एप्लिकेशन का नाम क्या है उस एप्लिकेशन का नाम है ओपन कैमरा दोस्तों इसकी आपने सेटिंग करनी होती है तोड़ी बहुत सेटिंग करनी होती है इसनी खास सेटि तो आपको मिल जाएगी कि open camera की setting कैसे हो दी है लेकिन अगर आप setting नहीं भी करेंगे तो by default भी वह application अच्छा वर्ग करती है दोस्तों उसमें काफी अच्छा result मिलता है और काफी सारे यूटीबर यही application यूज़ करते हैं और इसी application में आपको result अच्छा मिलता है बाकि आपने बहुत सारी application ऐसी इस इस्तमाल की होगी और कोशिश की होगी उसमें camera का result आपको अच्छा नहीं मिलता लेकिन open camera सिर्फ यूटीबर इस्तमाल करते हैं और सिर्फ यूटीबर के लिए वो जो एना मतलब मुफीज है और उसमें जबरदस रिजल्ट मिलता है आपको दोस्तों उमीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी पसंद आज आज हमार इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों अल्ला आपिस